आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, the question is a train 150 meter long is running at a speed of 15 meter per second. In how much time in seconds it will cross a bridge of 300 meter long? दिया हुआ है एक ट्रेन है जिसका लंबाई दिया हुआ है, ट्रेन का जो लेंथ है वो क्या दिया हुआ है, 150 मीटर लॉन्ग है। और कह रहा है कि जो ट्रेन का स्पीड है वो दिया हुआ है 15 मीटर पर second है। तो कह रहा है कि एक ब्रिज है जो कि दिया हुआ है कि ब्रिज का जो हमारा लंबाई है वो कितना है, 300 मीटर का है। तो कह रहा है कि ब्रिज को पार करने में ये कितना टाइम लेगी। तो हमें पता है कि ट्रेन जो है, कोई भी ट्रेन, जैसे अगर हम मान लें कि ये ए बी, जो ए बी है ब्रिज है, और अगर हम कहते हैं कि कोई ट्रेन है, ये जो है ये ट्रेन है, लेकिन ये ब्रिज को क्रॉस कब करेगा, जब ट्रेन यहाँ पहुँच जाएगा। इसका मतलब ट्रेन को यहाँ से लेकर यहाँ तक डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा। तो ट्रेन जब भी किसी ब्रिज को क्रॉस करती है तो डिस्टेंस जो होता है वो क्या होता है, ट्रेन का प्लस ब्रिज का, दोनों का डिस्टेंस ऐड हो जाता है। तो हम जानते हैं कि डिस्टेंस जो है वो ट्रेन का कितना है, 150 प्लस ब्रिज का कितना है, 300। तो हमारा जो टोटल डिस्टेंस होगा वो कितना हो जाएगा, 450 मीटर हो जाएगा। तो अब कह रहा है कि हमसे टाइम पूछ रहा है, तो टाइम इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस बाय स्पीड। तो हम देख रहे हैं कि डिस्टेंस अब हमारा कितना हो गया है, 450 का, लेकिन हमारा जो ट्रेन का स्पीड है वो कितना है, 50 है, 15 है। तो 15 से डिवाइड कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, 15 से ये 3 टाइम में कैंसिल और इस पर 0, इसका मतलब जो हमारा टाइम है वो कितना लगेगा, 30 सेकेंड का लगेगा, और 30 सेकेंड ही हमारा आंसर होगा जो कि ऑप्शन थर्ड में है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।